Hello everyone, welcome back to channel अगर आप एक नीट एस्पिरेंट है भी इस्पेसलि एक FMC एस्पिरेंट हो आपने हमेशा एक बार सोची होगी कि आखिर FMC का कट ओफ इतना कम क्यों है जबकि FMC इंडिया के टॉप 3 मेडिकल कॉलोजिस में बहुत सा देश में हमेशा रहता है तो FMC का कट ओफ आखिर इतना कम क्यों है तो मैंने अपने सबी फ्रेंट्स की हेल्प से एक बुरा सर्वे लिया जिसकी मज़ा से पता चला क्यों टॉपस FMC को जॉइन नहीं करते हैं और बाकी किसी और पलश को जॉइन करते हैं इवन एक्जांपल में खुद दूस स्टार्टिंग में मैं भी FMC जॉइन नहीं करना चाहता था तो इस वीडियो में में मैं दो रिजन मताने वाला हूँ बाकी वाली पूरी वीडियो नीट इख्जाम के बाद में आएगी तक कि आपके नीटि एक्जाम में बिल्कुल भी अफेक्ट ना पड़े तो अब ही बात करते हैं में दो रिजन्स की सबसे बड़ा और सबसे में रिजन है 7 साल का बाउंड सर्विस ऐसी बात नहीं है कि बाकी किसी कॉलेज में आपको बांड सर्विस देखने को नहीं मिलेगी बट कि 7 साल का बांड काफ़ी जादा बढ़ा हो जाता है जबकि FMC में इन 7 सल की बांड में आपको काफ़ी ची पेमेंट मिलती है इवें इंटर्शिप को टाइम पे FMC में जिसनी पेमेंट मिलती है उतनी पेमेंट आपको किसी भी कॉलेज में नहीं मिलेगी बट 7 साल तक आपको सर्विस देनी है यह वाली बात बहुत से स्वेंट को अच्छी नहीं लगती है यह पहला और सबसे में जिसके कारण टॉपस अच्छी नहीं करते हैं बात करें इस सेकंड डीजन की सेकंड रिजन है फिजिकल एक्साइजेज इफ्में आपको फिजिकल एक्साइजे हमेशा करती रहनी है यह वाली बात बहुत सा स्वेंट को पसंद नहीं आती है इसके काने बहुत सारे में रिज़न्स हैं उन सभी को बनों कम्प्रीट करेंगे आने वारी वीडियो में जो की निट एक्जाम के बाद हैगी आपकी क्या रहा है इसके उपर कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपके साथ मिलता हो जल्दी आपके साथ मिलता हो जल्दी